नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं technology up. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं pf transfer के बारे में कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा, कैसे जो है आप पुरानी जो आपकी सर्विस है, पुरानी जो pf मेंबर आईडी है उसका पैसा करंट pf मेंबर आईडी में कैसे ट्रांसफर कर सकते हो। वीडियो को लाइक कर देना यार इसी बात पे। और हमने फेसबुक पर भी पेज बना लिया है, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। फेसबुक पेज को जो है जरूर फॉलो लाइक कीजिएगा, वहां पर मैं जो है जानकारी शेयर कर रहा हूं जो आपके काफी काम आएगी। और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए। सबसे पहले अगर आप लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अब चलिए मैं आपको दिखा देता हूं स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप जान सकते हो, कैसे आप पता कर सकते हो कि आपके यूएन अकाउंट में कितनी आपकी pf जो है सर्विस है, कितनी pf आईडी है और पुरानी pf मेंबर आईडी का पैसा करंट में कैसे ट्रांसफर करते हैं। जो प्रोसेस मैं आपको दिखाने जा रहा हूं सेम आप अपने मोबाइल से फॉलो करके अपने मोबाइल से भी ये काम कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कोई भी इंटरनेट ब्राउजर ओपन कर लेना है अपने मोबाइल में या फिर अपने लैपटॉप कंप्यूटर में, और आपको सर्च करना है यूएएन लॉगिन। तो यहाँ पर जब यूएन लॉगिन सर्च करेंगे तो epfo का जो यूएन मेंबर का जो पोर्टल है, जो वेबसाइट है, वो यहाँ पर आ जाएगी। Unified portal hyphen M E M dot E P F India dot G O V dot I N, इसको ओपन कर लेना है। बाकी इसका जो लिंक है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जैसे उस लिंक पर आप प्रेस करेंगे आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, यूएन member portal open हो जाएगा, universal account number member e सेवा। ठीक है, अब यहाँ पर आपको अपना 12 डिजिट का यूएन नंबर मेंशन करना है, यहाँ पर पासवर्ड मेंशन करना है और ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पर मेंशन करके साइन इन कर लेना है। मैंने यहाँ पर सक्सेसफुली साइन इन लॉगिन कर लिया है। जब लॉगिन करते हैं तो एक अलर्ट देखने को मिलता है ई नॉमिनेशन को लेकर, इसको कर देते हैं लेटर। अब यहाँ पर देखिए आपकी कितनी सर्विस है, आपका जो ये यूएन अकाउंट है उसमें कितनी pf मेंबर आईडी है, कैसे आप पता कर सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना है, व्यू का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सर्विस हिस्ट्री का जो ऑप्शन है ये आपको सेलेक्ट करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप पता कर सकते हो कि आपकी कितनी सर्विस है। इनका यहाँ पर दो आ रहा है, तो ये जो पहले नंबर पर जो pf मेंबर आईडी है इसका पैसा सेकंड नंबर वाली में हम ट्रांसफर करेंगे। और एक बात आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप पुरानी pf मेंबर आईडी का पैसा करंट में ट्रांसफर करें तो जो पुरानी जो pf मेंबर आईडी है उसमें डेट ऑफ एग्जिट epf और डेट ऑफ एग्जिट ईपीएस दोनों मेंशन होना चाहिए। जब तक डेट ऑफ एग्जिट मेंशन नहीं रहेगा, अपडेट नहीं होगा, तब तक आप जो है पैसा जो है पुरानी pf मेंबर आईडी का करंट में ट्रांसफर नहीं कर सकते। तो पुरानी जितनी भी आपकी pf मेंबर आईडी है जिसका pf का पैसा आप करंट pf मेंबर आईडी में आप ट्रांसफर कर रहे हो, तो पुरानी pf मेंबर आईडी में जो है डेट ऑफ एग्जिट मेंशन होना कंपलसरी है। क्लियर? तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा इनकी दो pf मेंबर आईडी है, तो इस pf मेंबर आईडी का पैसा इसमें जो है ट्रांसफर होगा। चलिए मैं होम पर प्रेस कर देता हूँ। अब कैसे जो है आप ट्रांसफर के लिए रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो, इसके लिए आपको क्या करना है, ऑनलाइन सर्विसेज का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है।
जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको one member one EPF account transfer request, ये जो ऑप्शन है one member one EPF account transfer request का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल आ जाएगी। देख सकते हो पर्सनल इन्फॉर्मेशन, आपका नाम, bank account number, mobile number, IFSC code और यहाँ पर आधार नंबर आ जाएगा। और यहाँ पर जो डिटेल रहती है इसमें आपका pf का पैसा जो है ट्रांसफर होगा। Details of present account into which transfer will be affected, ये जो है ना ये, ये आपका प्रेजेंट अकाउंट है, करंट जो है आपकी pf की डिटेल यहाँ पर मेंशन रहेगी, इसमें ही जो है pf का पैसा जो है ट्रांसफर होगा। ठीक है, अब आपको सिंपल दो स्टेप फॉलो करने हैं। पहला ये यहाँ पर देखें, select detail of previous account which are to be transfer. अब यहाँ पर आपसे जो है पूछा जाएगा कि ये जो ट्रांसफर की जो रिक्वेस्ट है, अप्रूव करने की रिक्वेस्ट कौन सी कंपनी के पास आप भेजना चाहते हो, प्रीवियस एम्प्लॉयर या फिर प्रेजेंट एम्प्लॉयर। अब यहाँ पर आप अगर जॉब कर रहे हो तो यहाँ पर जो है प्रेजेंट एम्प्लॉयर आप सेलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि अगर नौकरी कर रहे हो आप और जो ट्रांसफर की रिक्वेस्ट सबमिट करोगे तो आपकी जो करंट कंपनी है जहाँ पर आप जॉब कर रहे हो वो तुरंत अप्रूव भी कर देगी। बाकी अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए कि आपकी अप्रूव करने की जो रिक्वेस्ट है कौन सी कंपनी के पास जानी चाहिए, प्रीवियस एम्प्लॉयर के पास या फिर प्रेजेंट एम्प्लॉयर के पास। तो यहाँ पर मैं जो है प्रेजेंट एम्प्लॉयर जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मेंबर आईडी और यूएन नंबर, या तो यहाँ पर आप जो है अपनी pf मेंबर आईडी मेंशन कर सकते हो या फिर ये जो यूएन नंबर है यहाँ पर जो मेंशन है ये आपको मेंशन करना रहेगा। तो यहाँ पर मैं जो है यूएन नंबर मेंशन कर रहा हूँ और जैसे यूएन नंबर मेंशन करेंगे उसके बाद देखिए यहाँ पर यूएन नंबर मेंशन कर दिया। जब यहाँ पर यूएन नंबर या फिर pf मेंबर आईडी मेंशन कर देंगे उसके बाद गेट डिटेल्स का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए करंट में हमारा ट्रांसफर होगा तो यहाँ पर पुरानी जो pf मेंबर आईडी है वो आ गई है, क्योंकि दो pf मेंबर आईडी है तो पुरानी का करंट में ट्रांसफर होगा। तो जो करंट है उसमें ट्रांसफर होगा, पुरानी एक जो बची उसका हम ट्रांसफर करने जा रहे हैं। अगर आपकी दो या फिर या दो से ज़्यादा रहती है, तीन रहती है, चार रहती है, तो जितनी भी आपकी pf मेंबर आईडी रहती है आपके यूएन अकाउंट में सारी यहाँ पर दिखा देगा। और जिस भी pf मेंबर आईडी का आपको पैसा ट्रांसफर करना है सिंपल यहाँ पर आपको टिक करना है। अगर सभी जितनी भी यहाँ पर pf मेंबर आईडी है सबका ट्रांसफर करना है तो यहाँ पर टिक कर दीजिए तो सारी सेलेक्ट हो जाएंगी, या फिर आप जो अपने हिसाब से मैनुअली भी जो है सेलेक्ट कर सकते हो जिसका भी आपको ट्रांसफर करना है। तो यहाँ पर मैं इस बॉक्स पर टिक करूंगा तो यहाँ पर देखिए सेलेक्ट हो गई है। ठीक है, तो यहाँ पर आ गई, यहाँ पर member name, member ID, company का नाम आ गया, ज्वाइनिंग यहाँ पर आ गई, देख सकते हो। और यहाँ पर सबमिट रिक्वेस्ट कहाँ पर सबमिट होगी, कौन सी कंपनी के पास रिक्वेस्ट जाएगी, वो जाएगी प्रेजेंट एम्प्लॉयर के पास। क्लियर। आप चलिए नीचे की तरफ आते हैं। आप क्या करना है, यहाँ पर एक छोटा सा बॉक्स है, इस पर आपको टिक करना रहेगा, कंसेंट देना रहता है। अब आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर एक ओटीपी जाएगा। यहाँ पर देखिए बताया गया है OTP will be send on Aadhaar linked mobile number. तो यहाँ पर गेट ओटीपी का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। लोडिंग होगा, ओटीपी सेंड सक्सेसफुली, ओके। और अब यहाँ पर ओटीपी मेंशन करना रहेगा, जो आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर ओटीपी आता है और वो ओटीपी यहाँ पर मेंशन कीजिए। अगर आपके आधार कार्ड के साथ कोई भी मोबाइल नंबर लिंक नहीं रहेगा तो ओटीपी नहीं आएगा, तो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है, कंपलसरी है। तो यहाँ पर मैंने ओटीपी मेंशन कर दिया है। जब यहाँ पर ओटीपी मेंशन कर दें उसके बाद सबमिट का ऑप्शन इस पर आपको क्लिक करना है, लोडिंग होगा और यहाँ पर देखिए status can be track, the claim has been successfully submitted, यानी कि pf transfer की जो रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुली जो है सबमिट हो गई है। और नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आ गया कि जो रिक्वेस्ट है आपकी करंट कंपनी के पास चली गई है अप्रूवल के लिए, ट्रांसफर क्लेम स्टेटस यहाँ पर दिखा रहा है। अब जो है ना रिक्वेस्ट सबमिट हो गई है। अब जो है कैसे आप जो है स्टेटस पता कर सकते हो, कैसे स्टेटस आप देख सकते हो, तो इसके लिए आपको क्या करना है, ऑनलाइन सर्विसेज का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर ट्रैक क्लेम स्टेटस का जो ऑप्शन है ये इस पर आपको क्लिक करना है। ट्रैक क्लेम स्टेटस का जो ऑप्शन है जैसे ये सेलेक्ट करेंगे उसके बाद यहाँ पर दिखा देगा, देखिए ट्रांसफर क्लेम स्टेटस यहाँ पर जो है ट्रैकिंग आईडी दिखा रहा है, यहाँ पर claim type, online claim, previous account number यहाँ पर दिखा रहा है, प्रेजेंट यहाँ पर इसका पैसा इसमें ट्रांसफर होगा, claim status pending at present employer, यानी कि आपकी जो रिक्वेस्ट है इस कंपनी के पास गई है और ये कंपनी जैसे ही अप्रूव करेगी उसके बाद ये जो रिक्वेस्ट है ये epfo के उस pf ऑफिस में चली जाएगी जहां पर आपका pf अकाउंट है। और जैसे ही epfo की तरफ से आपकी रिक्वेस्ट अप्रूव कर दी जाएगी तो पुरानी जो pf मेंबर आईडी रहती है उसका पैसा करंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो ये एक प्रोसेस है, यहाँ से आप जो स्टेटस ट्रैक भी कर सकते हो। और अगर आपको ये जो ट्रांसफर क्लेम की जो रिक्वेस्ट है उसको कैंसिल करना चाहते हैं तो यहाँ पर कैंसिल का भी ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप जो है कैंसिल भी कर सकते हो। तो इस तरह से आप जो है pf transfer करने की जो रिक्वेस्ट है आप सबमिट कर सकते हो। मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दी। और जब आप अपना पूरा काम कर लें उसके बाद यहाँ पर लॉगआउट का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके अपना लॉगआउट जरूर कर लीजिएगा अकाउंट को। यहाँ पर एक बात और आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आपकी पुरानी pf मेंबर आईडी का पैसा करंट में ट्रांसफर होता है तो केवल आपका pf का पैसा ट्रांसफर होता है, कर्मचारी शेयर और नियोक्ता शेयर। पेंशन का पैसा कभी भी ट्रांसफर नहीं होता। पेंशन में आपकी ओनली सर्विस हिस्ट्री, कितने साल की सर्विस हिस्ट्री थी वो ट्रांसफर होती है। तो पेंशन का पैसा आपको हमेशा पुरानी जो pf मेंबर आईडी रहती है उसमें ही देखने को मिलेगा। बट जब भी आप फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म 1910 सी अप्लाई करोगे, जब आप कंपनी छोड़ दोगे, 2 महीने कंप्लीट हो जाएंगे तब, तो फिर आपको पेंशन का पैसा भी मिल जाएगा और pf का पैसा भी मिल जाएगा। तो ये मत सोचना, घबराना मत कि मेरा pf का पैसा ही ट्रांसफर हुआ है करंट pf मेंबर आईडी में, पेंशन का तो पुरानी pf मेंबर आईडी में ही शो हो रहा है, तो पेंशन का पैसा कभी भी ट्रांसफर नहीं होता। क्लियर? मैंने आपको ए टू जेड जानकारी दे दी pf transfer के बारे में, pf transfer करके भी दिखा दिया। आशा करता हूं जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और हमने जो टेलीग्राम चैनल बना लिया है उसको भी जो है जरूर ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इंफॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर।